हलो फ्रेंड्स रामोजी फिल्म सिटी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली हैदराबाद से यहां तक का सफर 30 किलोमीटर का हमने एक घंटे में तै किया इस समय मैं रामोजी फिल्म सिटी पहुँच चुका हूँ इनफैक्ट इतना बड़ा फिल्म सिटी देख के नहीं मेरे को बहुत एक्साइटमेंट हो रही है मेरे को यहां किसी ने बताया टोटल साइज जो इसका है वो है 2000 एकर्स मतलब सोच के आदमी हरान हो जाए यहां बच्चों के लिए एक्टिवीटीज है रेस्टरॉंट दिखाई दे रहा है यह टॉय ट्रेन है सामने बस है इसमें लोग बैठकर जर्नी करते है पूरा फिल्म सिटी दिखाती है वैसे मैंने एक जगा वाल पर पीछे पड़ा लिखा हुआ था कि यह जो फिल्म सिटी है रामो जी यह वर्ल्ड की लार्जस्ट फिल्म स्टूडियो कॉम्प्लेक्स है मतलब बहुत बड़ी बात है वर्ल्ड में इससे बड़ा फिल्म स्टूडियो कॉम्प्लेक्स कोई नहीं है नाइस था सब को नगश्कार सब को नगश्कार सब को नगश्कार आपको फिल्म सरी का अधिक सो एगत, नेरा नाम वेजय मैपड़ तूर इसकार्ट तेलगुवाल लुना रंडी? ना पेरी वेजय रंडी मेड़ तूर इसकार्ट यह प्लेस को युरेका बोलते हैं युरेका में आपको अंटेटेंब्मेंट शोर्स, शॉपिंग्स, रेस्टोरेंट राइट्स यहां पे रहता इस स्टार्टिंग ने इंडिंग प्लेस वाबर जाने के लिए बस दस मिलेगा लास्ट बस एटो प्लाग यह बगवतम हॉल है अंदर माइथालोजिकल सेट है यह टूरिजम के हिसाब से एक मेन अट्रैक्शन है इस जगह की अंदर कृष्ण भगवान का एक दरबार है और उसके जस्ट आगे दुर्योधन का दरबार लगा हुआ है यह ट्रेन का सेट है यहाँ पर चनेई एक्सप्रेस में जो स्टेशन का सीन दिखाए गया था वो यहाँ पर शूट हुआ था हम तो रामोजे फिल्म सिटी दुपैर में आए हैं तो यहाँ आने के बाद पता लगाए हैं अगर हम मौनिंग में आते हैं नो बजे तो यहाँ पर वेलकम होता है उसके बाद अंदर डांस करते करते लोग अंदर चले जाते हैं यहाँ पर इस ताइम कुर्सिया लगी हुई है कार्णीवाल का टाइम है शाम को स्टेच शे होने वाला है यह कावबॉइ स्ट्रीट है वाइल्ड वेस्ट के थीम पर बनाया गया है अंदर शो होने वाला स्टार्ट वाइल्ड वेस्ट स्टन्च शो मैं समय रामो जी मूवी मैजिक एरिया के अंदर हूँ यहां पर लाइब शो होते हैं चांस की वाद हम ऐसे समय यहां पर आये इस समय लाइब शो बंद हो चुके हैं ठाई बज़े लास्ट टाइम है मेरे ठीक सामने स्पेस यात्रा शो होता है जिसमें 6 मिनिट के लिए वो फील्ड देते हैं स्पेस में जाने की फिल्मी दुनिया शो एरिया करिंटले अंडर रेनोवेशन है उसके बाजू में जो बिल्डिंग है वहाँ पर शोले का सीन होता है CGI के थूँ उसको डिपक्ट किया जाता है दिखाया जाता है और उसके आगे लाइट कैमरा आक्शन शो होता है जापर फ्लोरोड सेंट लाइट के थूँ अच्छन डिपक्ट किया जाते हैं तो एक तरह से कह सकते हैं, यह सेलफी जोन है, फोटोग्राफ्स कीचके, इंस्टाग्राम में पोस्ट कर सकते हैं, देखिए पीछे कितनी मस्त कार खड़ी हुई है, पेट्रोल पम्प का सीन लग रहा है, देखकर विल्कुल यहां फोटोग्राफ्स ली जा सकती है. यहां पर सब कुछ फिल्मी है, जैसे कि सामने एरपोर्ट का सेट, अभी हम निकल रहे हैं, सेंट्रल जेल के सेट की तरफ. इस समय में एंटर कर रहे हैं महिश मती किंगडम में, यहां पर बाहु बली की शूटिंग हुई थी, सामने पूरे बाहु बली के सेट लगे हुए, छेसो दिन से ज्यादा लगे थे बाहु बली को शूट होने में, इस जगा पे. आप सेट की खुबसूरती देखो, देखते ही बन रही है. यह वही वील काट है, जिसको आपने बाहु बली टू में देखा, जिसके तुरू उस एलिफेंट को अटैक करने से रोका गया. यह भलाल देव का रथ है, आगे अब सिंखासन की तरफ चलते हैं. इस सेट को देखके लग रहा है, यह बिल्कुल भी कोई और्डिनरी सेट नहीं है. इसका साइज और डामेंशन देखकर तो बड़ी हरानगी हो रही है, जैसे फिल्म में देख रहा था सीन, एक्जेक्टली वैसा ही है बाहु बली का सेट. यह वही जगा है जहां पर राज सिलक हुआ करता था और यूध होते हुए यहां से देखा जाता था, यह है राजमाता शिवगामी सामने सिंखासन. आप यहां पर बैक्गराउंड में देख सकते हैं, ब्लू स्क्रीन का इस्तमाल किया जा रहा है, तो ब्लू स्क्रीन और ग्रीन स्क्रीन के थूरू बैक्गराउंड को चेंज कर देते हैं, आदा सेट तो तयार किया गया है, बाकी सेट ग्राफिक्स के थूरू चेंज कर दि इस समय हम Princess Street में हैं, Left और Right के अंदर जो बिल्डिंग्स हैं, International Style Buildings हैं, यहां पर गोलमाल की शूटिंग हुई, All the Best की एक Song Sequence की शूटिंग हुई, और बीच वीच में फिल्मों की शूटिंग होती रहती है, यह Hospital Style Building है, फिल्मों में जब यह Hospital का सीन दिखाना होता है, तो इस बिल्डिंग को इस्तमाल किया जाता है, इंदी सीरियल सिया की राम की शूटिंग इस जगा हुई थी, इस समय कारनीवाज चल रहा है, उसके लिए इस एरिया में Special Lighting की गई है, आज हमारी टाइम मैनेजमेंट कितनी खराब हो गई, Movie Magic Show पहुंचने में लेट हो गई, रामोजी फिल्म स्टूडियो इतना बड़ा है, कि पूरी तरह से गुमने एक लिए दो दिन भी शायद कम बढ़ जाएं, रियालिटी में तो ऐसा लग रहा है, हर सेट पे एक घंटा स्पेंड करें, फिल्म शूट के बारे में सोचें, इमेजिन करें, बहुत मज़ा आ रहा है, अभी तक गुमते सबसे ज्यादा हमने इंजॉए किया बहु बली का सेट, ये फिल्म सिटी का हाइस पॉइंट है, यहां से पूरा फिल्म सिटी का व्यू दिखाई देता है, इस समय विंटर कार्नीवाल चल रहा है, लाइटिंग की गई, आप देखो कितना खुबसूरत नजारा है फिल्म सिटी का, नीचे की तरफ ये भी खुबसूरत लग रहा है, छोटे से लेके बड़ी अलिफेंट, ग्रास में स्कल्प्ट किये गए हैं, हमारे सामने जो सीन है, डिर्टी फिल्म का उलाला गाना यहां पर शूट किया गया था, यह है एंजल फाउंटेन, सामने मुगल गार्डन, कितना खुबसूरत लग रहा है, लाइटिंग हो रखी है पूरी, और यह राइट एंड साइड में गार्डन है, यहां पर फिल्मों के गाने गाये जाते हैं, गानों की शूटिंग होती है, इस जगह का इस्तमाल किया जाता है, अगर बुलन दर्वाज़ा दिखाना हो, अंदर मस्जिद है, अब हम लेफ्ट की तरफ चलते हैं, यहां पर इंडॉर शूटिंग होती है, उसको देखते हैं, इन बिल्डिंग्स को, इंडॉर शूटिंग के लिए इस्तमाल किया जाता है, यह स्मॉल टाउन सेट है, यहां पर चैनेई एक्स्प्रेस का अक्शन सीन शूट किया गया था, इस एरिया में कमीने फिल्म का सेट बनाया गया था, और शूट किये गए थे, सामने सेज्ट शोव चल रहा है, आगे चल कर देखते हैं क्या है, इसी प्रथा को आगे भढ़ावने रहे हैं, because we having the next performance, the next act is a Bollywood act, Bollywood फिल्म्स पसंदे आप लोगों, यह दो साल से हदराबाद में रह रहे हैं, तो इंका कहना है कोई भी रलिटेव अगर आता है, तो उनको Ramosji दिखाने लेके आता है, आपका आज रामो जी में? बहुत अच्छा है और अभी आज भी हमारे रिलेटिफ हैं आज भी हमारे रिलेटिब हैं वेर अल्से इंजुएंट एड रिलेटिफ एडिट वह जिए चिलिए बीषा हैं में रिलेटिफ कर दो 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 कर कि अचरो को ब्रार आंग आए अच्जय करें और तक हम इसने में करेंगा है कि अच्छी लिवार सुझी कम इसने के निल्क नियरं अच्छी नेंचे आ खरते हैं कि आ ने आ चेया है कि अवन अच्छा लगता है आज आपना जनर दिन अपने शाधी के अनिवरसरी हमारे साथ सब्सेट कर्ते होते हैं थैंक्यू भरी मार्टो ताक्यों बुद्य मार्टो ना ना एंसे बात कर रहा था यह अननपूर से आहे हैं लागी हीज़ अननपूरण हैं हम प्रोफिक किलो मिटर्व आपको फिल्म सिटी बहुत इची जिग है, फामली के लिए एंटरेंटमेंट है, आप यहां पर दो-ती निंग लिए आप आप आपके स्थे कर सकते हैं So nice of you, hello, thank you, enjoy करो, thank you very much Thank you रामो जी का ट्रिप हमारा बहुत मस्तरा, सिर्फ एक चीज का गम है कि हमें यहां पर सुबा नुब जाना चाहिए था, और शाम को साढ़े साथ आठ वेदे घुमना चाहिए था, हम यहां पहुंचे, अल्मोस दुपहर में पोने दो बजे, दो बजे एंटरी बंद हो जाती ह अब बताइए वीडियो आपको कैसा लागर आगर आगर आपके कुछ एक्सपिरियंसिस है रामो जी रिलेटिट तो हमसे कमेंट्स में ज़रूर लिखिए, थांक्स वारियर टाइम अभी निकल रहे थे, तो रास्ते में मैंने देखे, तीन-चार होटल्स, इस समय मैं आया हूँ, तारा होटल में फाइंड आउट करने के लिए यहां पर टरिफ क्या है, तो मुझे बताया है, पांच ज़ार रोपे पर नाइट की रेंज में है, फिर इन्हों ने बताया है क जिसमें टारिफ 3,200 रुपीस की रेंज में, फिर अलग कैटेगरी के हिसाब से, यहां पर 7,500 रुपीस पर नाइट तक टारिफ जाता है, तो यह मैंने सोचा जस्ट आपको इन्फोर्मेशन के तौर पे शेर करू, मैं दुबारा रुपीट कर रहा हूँ, रामो जी का हमें बहुत मज़ाया, कफी अच्छा दिन स्पेंग किया, थांक्स फर यूर टाइम